नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि CRO या DSO में दो वेव शेप्स का कंपैरिजन कैसे करते हैं।
अब हम वोल्टेज कंपैरिजन के बारे में जानेंगे। दो वेव शेप हैं, इनका कंपैरिजन करना है। तो कंपैरिजन या तो टाइम से होगा या वाई एक्सिस से होगा। तो जब टाइम से करते हैं तो इन वेव शेप को हम ओवरलैप कराते हैं। मान लीजिए बाहर है और ये अलग है, तो दोनों को पास में ले आते हैं। ये दो कंट्रोल है ना, वर्टिकल पोजीशन कंट्रोल दोनों चैनल का, इनकी मदद से जब ये वेव शेप ओवरलैप हो गए तब हम कंपेयर करते हैं। हम मान लीजिए टाइम कंपेयर करना है तो हम इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए, जब एक चैनल का सिग्नल जीरो से हाई जा रहा है तो दूसरा पॉइंट में चार्जिंग शुरू होती है। हमारे में ये चार्जिंग शो कर रहा है और ये डिस्चार्जिंग। तो जैसे ये हाई गया चार्जिंग शुरू हो गई, जैसे ये लो गया डिस्चार्जिंग शुरू हो गई। तो चार्जिंग डिस्चार्जिंग हो रही है। अगर आप इसको एक्सपेंड करते हैं तो और क्लोज दे सकते हैं कि चार्जिंग तुरंत शुरू होती है थोड़ी देर के बाद। जब इसको चेंज करेंगे तो दोनों एक्सपेंड होंगे। अब वर्टिकल में कंपैरिजन करने के लिए इसको ओवरलैप तो हम कर ही चुके हैं। अब इसकी कपलिंग हमने डीसी रखी हुई है, अभी कपलिंग डीसी वाई एक्सिस की। इसका जीरो ये है, ये जीरो है। हमारे में जीरो ऐसे दिखता है, दूसरे स्केप में किसी और तरह दिखेगा। है? अब हम देखेंगे कि जब ये जीरो से हाई जा रहा था तो चार्जिंग शुरू हो रही थी, तो वोल्टेज कितना था। तो अभी स्केल हमने रखा है इस पॉइंट का, येलो वाले का, सेकंड चैनल का स्केल है दो वोल्ट पर डिवीजन। तो ये वोल्टेज हमें मेजर करना है। तो वर्टिकल स्केल से हम इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। देखिए बाहर जा रहा है, जाने दीजिए, हमें इस पॉइंट का वोल्टेज मेजर करना ना, इसका नहीं। तो हम ऐसे चले जाते हैं। अब इसका हम इजीली मेजर कर सकते हैं। तो ये स्केल है वन वोल्ट पर डिवीजन। तो ये वन वोल्ट है, ये दो वोल्ट है, ये तीन वोल्ट है। तीन वोल्ट से थोड़ा सा कम है, टू पॉइंट एट वोल्ट है। तो ये है two point eight volt, रफली थ्री वोल्ट। एग्जैक्ट चाहिए तो टू पॉइंट एट, और भी एक्यूरेट मेजर कर सकते हैं आप।
अब इस पॉइंट का वोल्टेज कितना होगा? इसके लिए दो वोल्ट पर डिवीजन। आपके में या किसी और CRO में यहाँ भी हो सकता है। हर CRO में अलग अलग लिखा होता है, कहीं यहाँ लिखा होगा, कहीं यहाँ लिखा होगा। जब ये हाई से जीरो जाता है उस समय ये पीक पर होता है और इसका वोल्टेज कितना है, यह है दो वोल्ट पर सेकेंड ना, तो ये लाइन है दो वोल्ट, ये चार वोल्ट हो गया, ये छः वोल्ट हो गया। एक्यूरेट चाहिए तो ऐसे शिफ्ट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ आ गया, ये दो वोल्ट है, ये चार वोल्ट है। अब दो वोल्ट पर डिवीजन का मतलब है ये छोटा वाला खाना पॉइंट फोर वोल्ट हुआ, तो दो वोल्ट, चार volt, four point four volt, four point eight volt, five point two volt, five point six volt, तो पीक है फाइव पॉइंट सिक्स वोल्ट। इस तरह आप मेजर कर सकते हैं। अगर आपको पीक चाहिए और एक्यूरेट चाहिए तो ये बढ़ाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, अब ये बाहर चला गया तो इसको नीचे लाते हैं। ये देखिए, ये हम यहाँ तक ले आए, ये जीरो लेवल ये हो गया। अभी हमें पूरा दिख रहा है। अभी डिवीजन है वन वोल्ट पर डिवीजन, तो एक वोल्ट, दो वोल्ट, तीन वोल्ट, चार वोल्ट, पाँच वोल्ट, और एक वोल्ट पर डिवीजन में ये पांच खाने हैं ना, तो एक खाना छोटा वाला हो गया पॉइंट टू वोल्ट। तो वन वोल्ट टू यहाँ से शुरू होता है, one volt, two volt, three volt, four volt, five volt, one two three. तो ऐसे आप मेजर कर सकते हैं।
अब आज यहीं समाप्त करते हैं।